दोस्तों आज हम करने वाले है Soul Land 2 के एपिसोड 98 को फुल एक्स्प्लेइन अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो प्लीज वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना अगर आपने अभी तक इसके पिछले पार्ट को नहीं देखा है तो एक बार देख लेना वो सबी चैनल पर अवेलेबल है एपिसोड की शुरुआत होती है और हमें विना की सिस्टर को दिखाते हैं जो कहती है कि वीना क्या तुम ठीक हो तो वीना कहती है चिंता मत करो सौभागे से उस ट्राइपॉड ने मुझे बाल-बाल मरने से बचा लिया था और सियो सियो सिस्टर मुझे बचाने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद और तभी हुआ युहाव को स्काई ड्रीम से एक मैसेज मिलता है और वो कहता है युहाव चलो चले यहाँ पर एक तुम्हारे लिए काफी सूटेबल सोल बीस्ट है और जहाँ पर तुम लोग पहले बैटल कर रहे थे वो जगह उसके काफी पास ही है और वहाँ पर करीब द तुम्हारे साथ है तो सभी तरह के चमतकार हो सकते हैं तो हुआ युहाव कहता है तो क्या मुझे ये समझना चाहिए कि मैं एक एक लाक एर स्पिरिट बीस्ट को अपना सकता हूँ तो स्काई ड्रीम कहता है तुम्हारी जो अभी की स्ट्रेंथ है और तुम्हारी जो स्पि नंबर वन स्पिरिट मास्टर होने वाले हो जैसा कि मैंने तुम से वादा किया था और फिर हुआ युहाओ कहता है मुझे लगता है कि अब मुझे उस जगह जाना ही होगा और तभी हुआ युहाओ अचानक से कहता है अंकल आप लोग आगे बढ़ते रहिए मुझे लगता है कि मुझे एक अच्छा स्पिरिट बीस्ट मिला है इसलिए मैं पहले उसे देखने के लिए जाता हूँ और सीयो सीयो और वांडॉम तुम दोनों ऐसे ही इनके साथ आगे बढ़ते रहो मैं काफी जल्दी लोटाऊंगा और इतना कहते ही यह अचानक से यहां से डिसापेर हो जाता है और यह एक बारी वापस से अपना किसी भी तरीके का सुराग नहीं छोड़ता है और जो एक चीज पीछे रह जाती है वो सिर्फ अचमवित लोगों का जुंड होता है और इन लोगों की नजरों के सामने से जो हुआ युहाव डिसापेर हो रहा था वो तो बस इसका एक इल्यूजन था जबकि यह तो फॉरेस्ट के पेडों के भेस में आ गया होता है और यह स्काई ड्रीम के बताय अनुसार काफी तेजी से मूव करता है और फिर हुआ युहाव कहता है क्या शैन मेरी टीम को धून लेंगे और मैं अपने आपको उस ओल्ड मैं से छिपा नहीं सकता हूँ और क्या सच में मुझे ये करने की जरूरत है तो स्काई ड्रीम कहता है ओ अच्छा वो शैन उसे तो मैंने धून लिया है और हमारी उससे काफी जल्दी मुलाकात होने वाली है और इसकी इस बात को सुनके हुआ युहाव काफी चौक जाता है और हुआ युहाव को ऐसे घबराई हुए देख स्काई ड्रीम कहता है चिंता मत करो उससे मुझे निपटने दो और आखिर इस डोमेन के अंदर ऐसा कौन है जो की मेरे खिलाफ कौफी कड़ी टक कर दे रहा है और जैसे ही शैन हुआ युहाव के पास आते हैं तो ये कहते हैं कि लड़के तुम कहा और क्या करने जा रहे हो तो हुआ युहाव इन्हें 1000 एर ओल स्पिरिट बीस्ट के बारे में बता देता है तो शैन कहते हैं तुम उस सोल रिंग को एब जॉब नहीं कर सकते हो और हुआ युहाव शैन को जवाब देते हुए सिर्फ जूट ही कहता है और यह कहता है कि शैन टैंग सेक्ट की एक मिस्टीरियस आठ है जो की इसकी मदद कर सकती है 1000 एर स्पिरिट रिंग को एब जॉब करने में और हुआ युहाव की टैंग सेक्ट के मिस्टीरियस आठ को सुनके शैन सोच में पढ़ जाते है और कहते हैं कि तो फिर यह इमेजन किया जा सकता है और वैसे भी तुम तीनों ही टिंग सेक्ट से हो और ऐसा दिखता है कि तुम लोगों की लिमिट्स भी बाकी लोगों के परे है और हुआ युहाव सोचता है ये तो सच में काम कर रहा है और मुझे खुद को इस परे विश्वास नहीं हो रहा था और तभी शैन कहते हैं ठीक है तुम्हें ये भी आजमा लेना चाहिए वैसे भी तुम्हारे लिए एक सूटेबल स्पिरिट रिंग को दूनना काफी मुश्किल है और मैं तुम्हें समझ सकता हूँ और शैन यहां से जाते हुए कहता है यहीं पर छिपे रहना और मैं पहले जाके सियो सियो और वांग डॉंग से मिलता हूँ और देखता हूँ कि वो कैसे है और इनके यहां से जाते ही हुआ युहाव रहत की सांस लेता है क्योंकि यह काफी ज़्यादा दर गया फिर यह एक ट्री का रूप ले लेता है और शैन के लॉट के आने तक का इंतजार करता है तभी हुआ युहाव कहता है मुझे काफी बुरी सी फीलिंग आ रही है और यह अच्छा बिल्कुल भी नहीं हो रहा है जो वो सोल बीस्ट है वो मेरी तरफ आ रहे है और फिर हमें उस जगह को दिखाया जाता है जहाँ पर युहाव छिपा हुआ है जिसकी तरफ एक बीस्ट धूल उड़ाता हुआ जा रहा है और एक काफी बड़ी फिगर जो की काफी बुरी तरीके से डर रखी थी वो काफी तेजी से हुआ युहाव की तरफ बढ़ रही होती है और यह अपनी जान बचाने के लिए जी जान लगा के भाग रहा होता है और इसकी हुज शॉक वेव्स ने काफी लाज एरिया को कवर कर लिया होता है और हुआ युहाव इसे देख के समझ जाता है कि ये 10,000 एर विंट जोइंट है इसे अपनी तरफ आता देख हुआ युहाव भी काफी घबरा जाता है क्योंकि इसे लगता है कि यह इसे काफी जोर से हिट करने वाला है और अगर अब इसने अपनी असली Soul Skills को इस्तेमाल नहीं किया तो तो ये यहाँ पर injured हो सकता है। यहाँ तक कि यह यहाँ पर मारा भी जा सकता है। इसलिए इसके पास कोई और रास्ता नहीं रह जाता है। तो यह Ice Scorpion Empress की सारी पावर को इस्तेमाल करता है एक काफी दरावना बनाने के लिए। और जब यह Beast इसकी दरावनी पावर को देखता है तो यह और भी ज़्यादा पैनिक करना शुरू कर देता है। और यह इतना ज़्यादा दर जाता है। यह तुरंत ही अपनी direction को बदल लेता है। और जैसे ही यहाँ Beast से चुटकारा पाता है तो इसके बा ही है जो कि उस Joint Beast का पीछा कर रहा है। और वैसे तो Sky Dream ने कहा था कि इन दोनों ही Spirit Beast के कल्टवेशन एक जैसा है। तो फिर कैसे सेम कल्टवेशन वाला Spirit Beast Joint Beast को इतना ज़्यादा कैसे से दरा सकता है। और फिर हमें हुआ यहाँ की Consciousness के अंदर का सीन दिखाया जाता है। जहाँ पर Ice Scorpion Emperor गुस्से के मारे आग बबुला हो रही होती है। तो Ice Emperor गुस्से में आके Sky Dream की कॉलर पकड़ लेती है और उस पर चिल्लाते हुए कहती है कि क्या तुम हम सभी को ही मारना चाहते हो। और Sky Dream अब तुम मुझसे ये तो मत कह देना कि तुमने इसे ही चूच किय है युहाँ की 3rd Spirit Ring के लिए तो Sky Dream घबराते हुए कहता है। माफ करना लेकिन ये theoretically हुआ युहाँ के लिए पॉसिबल है और ताकाशी इस Spirit Beast का नाम है। और फिर Ice Emperor गुस्से से कहती है। आखिर तुम क्या सोच रहे थे कि वह एक Emperor Spirit Beast है और अगर तुम उसे मार देते हो तो जितने भी Spirit Beast Stardew Forest के अंदर रहते हैं वो सभी ही हमारा पीछा करेंगे। और क्या तुम्हें ये लगता है कि हम इतने ज्यादा स्ट्रांग है जो हम उनसे बच के जिन्दा जा पाएंगे। और इस तरफ हमारा मासूम सा हुआ युहाँ कहता है ड्रीम ब्रदर Ice Emperor आखिर यह Emperor के नाम से जाने जाते हैं और यह वो जगह है जहाँ पर तुम एक Spirit Ring को दुगनी आसानी से और तो और दुगने रिजल्ट के साथ हासिल कर सकते हो और सभी ही Spirit Beast को इसका परिणाम मिलता है इसलिए सभी ही इसको रिस्पेक्ट देते हैं और इस Spirit Beast की Grand Beauty सभी लोगों को काफी ज्यादा आश्चरे चकित करती है और इसी वजए से इसे Emperor का नाम दिया गया है और Ice Emperor की इस बात को सुनके युहाव काफी ज्यादा दरसा जाता है और कहता है कि Dream Brother तुम मुझसे तो यह मत कहना कि तुमने Spirit Beast को मेरे लिए चूच किया है और यहां तक कि अब तो मुझे भी विश्वास नहीं है कि यह मैं कर सकता हूँ या नहीं और इस तरफ Ice Emperor Sky Dream को पीटते हुए कहती है Sky Dream क्या यही तुम्हारा गोल था लगता है कि तुम समय से पहले ही मरना चाहते हो और यह कहते हुए Ice Emperor Sky Dream को कूटने लगती है और फिर हुआ युहाव राहत की सांस लेते और तभी यहां से कुछ दूरी पर एक काफी जदा तगड़ा ब्लास्ट होता है और इस चीज़ को देखके युहाव भी काफी ज़्यादा चौक जाता है और कहता है कि आखिर वो इतना ज़्यादा पावरफुल अटेक क्या था और तभी यह उस ब्लास्ट के अंदर से शै को मारने के लिए इन्हें सिर्फ एक सिंगल अटेक करने की ही जरूरत पड़ी और लगता है कि अब शैन उस पावफुल बीस्ट के उपर अटेक करने वाले हैं लेकिन तभी बीच में एक काफी पावफुल बीस्ट आ जाता है जो कि आते ही तुरंत ही शैन के उपर अटेक क करने के लिए आया है और आइस एंपरर ने बिलकुल सही कहा था कि वुल्फ बीस्ट फॉरेस्ट का होट है जिसे एक इंक्रेडिबली स्ट्रांग स्पिरिट बीस्ट के द्वारा प्रोटेक्ट किया जाता है और हम देखते हैं कि इनके बीच के जो फ्लैश हो रहे थे वो काफी ज़्यादा भयानक और भयनकर हो रहे होते हैं और युहाओ शैन के बढ़ते हुए गुस्से को भी देख पा रहा होता है इसलिए ये डिसाइट कर लेता है कि यह सिचुएशन को और ज्यादा बिगड़ने नहीं दे सकता है और ना ही यह सोचने दे सकता है कि यह मर चुका है और तभी युहाओ अपनी एक लख येर ओल स्पिरिट रिंग को बाहर निकाल लेता है और अपने आइस एक्सप्लोजन से एक काफी जल्दी आ जाएंगे और शायद ये कॉनफलेट भी शान्ति पूर्वक खत्म हो सके और युहाओ राहत भरी सास ले ही रहा होता है तभी आसमान में वापस से ये दोनों काफी खतरनाक तरीके से लड़ने लगते हैं और एक के बाद एक करके काफी तगड़े ब्लास्ट होन थे लेकिन रेडलाइन किंग को नहीं पता था कि ये ग्रेट प्रेश हुआ युहाओ में से आ रहा है बलकि इसे तो ऐसा लग रहा था कि शैन का रेंफोस्मेंट आ रहा है इसलिए इसने गोल्डन थरी आइडलान के साथ मिलके डिसाइड कर लिया था और हां बिलकुल कोई भी रेंफोस्मेंट नहीं आती है और शैन ने किसी तरीके से रेडलाइन किंग को अपने जाल में पकड़ लिया होता है जबकि वुल्फ बीस्ट को अपने एनरजी के बेरियर में पकड़ लिया होता है और इन्हें ऐसा करते देख हुआ युहाओ के काफी तगड़े वाले होश ओड़ जाते हैं और यह मन में कहता है शैन यह हैल्द ऐसी खतरनाक और भयानक चीज भी कर सकता है और हम देखते हैं कि शैन ने रेडलाइन किंग के साथ नेगोशेट करने के लिए वुल्फ बीस्ट को होस्टेज बना लिया होता है और फिर यहाँ से रेडलाइन को यहां से जाते हुए देखता है तो इसे बिल्कुल भी समझ में नहीं आता है कि यह सब कैसे खत्म हो गया और युहाओ इस चीज को जानने के लिए काफी उत्सुक होता है तो यह शैन के पास इस चीज को देखने के लिए चला जाता है और यह शैन के पास जाते ही कहता है शैन मेरे बारे में चिंता करना बंद करो मैं एकदम ठीक हूँ तो हुआ युहाओ पूछता है आपने सिर्फ रेड लाइन किंग को ही क्यों जाने दिया और इस अकेले को क्यों पकड़ रखा है तो शैन कहते हैं मैंने तो सिर्फ इसे अपना होस्टेज बना क्योंकि इसके बदले में रेड लाइन किंग तुम्हारे लिए किसी और स्पिरिट बीस्ट को पकड़ के लेके आएगा लड़के क्या तुम इस ओल्ड मैं से डर गए हो क्या और मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मैं तुम्हें कैसे समझाऊं और तभी हुआ युहाओ अपन जादा बूस्ट भी कर सकता है और शैन की इस बात को सुनकर वूल्फ बीस्ट कहता है दुश्ट इंसानों तुम्हारी हिम्मत तुम लोगों मुझे जखमी करने की और चलो मैं तुम्हारी खुद की ही कबर को खोदने देता हूँ जिससे तुम धीरे-धीरे करके मरोगे और इस तरफ हुआ युहाओ वूल्फ बीस्ट की आवाज को सुने काफी चौक जाता है क्योंकि वूल्फ बीस्ट की वॉइस काफी ज़्यादा मीथी और सुन्दर होती है और तो और इसकी आवाज किसी प्यारी सी हुमन गल की जैसी होती है और वूल्फ बीस्ट की बात को सु गुस्से से कहते हैं, तुम्हारी इस बुर्दे को धमकाने की कैसे हिम्मत हुई, क्या यही तुम्हारा एंबिशन है, और इतना कहके शैन वूल्फ बीस्ट के उपर काफी ज्यादा प्रेशर डालने लगते हैं, और कहते हैं कि तुम बस एक एंसेट स्पिरिट बीस्ट हो, औ और क्या तुम्हें सच में लगता है कि वो तुम्हें अपना एंपरर मानते होंगे, और शैन की इस बात को सुनकर वूल्फ बीस्ट रोते हुए कहती है, तुम इनसान बस बखवास करना ही जानते हो, तो शैन कहते हैं, अच्छा अगर तुम उनकी और ज्यादा हेल्प नही राती है, और कहती है कि ऐसा करने की तो हिम्मत भी मत कर लेना, तो शैन इस बीस्ट के बारे में बताते हुए युहाओ से कहते हैं, ये बीस्ट जिस जगह भी होता है, उस जगह को बाकी के बीस्ट भी अपना घर बना लेते हैं, जिससे कि वो इस जैसी सुप्रीम जादा बेनिफिट्स मिलते हैं और इन बेनिफिट्स से उनका फ्यूचर सम्रिध हो जाता है और इसी के साथ आज का हमारा एपिसोड यहीं पर और हो जाता है आप लोगों को वीडियो कैसे लगा एक बार कमेंट करके जरूर बताना और हाँ वीडियो अच्छा लगा हो लाइ